आपको यादी होगा कि साल 2022 में भारत की ब्रमोस मिसाइल के साथ एक अजीब घटना घटी थी दरसल उस समय भारत की एक ब्रमोस मिसाइल अचानक से उड़कर चली गई थी पाकिस्तान में जहांपर उसने बहुती अंदर जाकर पाकिस्तान में एक जबरदस्त धमाका कर दिया दो भारत के ब्रमोस मिसाइल में चली गई थी लेकिन कई लोगों ने पाकिस्तान में यह कहा कि यह भारत ने जानबूच कर किया है ताकि पाकिस्तान के डिफैंस सिस्टम को चेक किया जा सके खैर वो घटना आई गई हो गई लेकिन अब दो सालों के बाद एक और ऐसी घट नगठ चुकी है दरसल हाल ही में भारते वायू सेना पाकिस्तानी सीमा के पास पोकरण रेंज में एक बहुत बड़ा युद्धा ब्यास कर रही थी इसी दोरान भारत के लडाकु विमानों में से एक लडाकु विमान का एर उडाकु विमान से अलग होकर जमीन पर जागिडा और जवरदस्त धमाके के साथ फटा और इसे देखकर एक बार फिर से पाकिस्तानियों की हालत पतली होगे क्योंकि जो उसके आसपास के इलाके थे वहाँ पर कहीं पाकिस्तानियों को लगा कि भारत ने कहीं फिर से हमलातों शुरू नहीं कर दिया इसके लावा पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर भी कुछ ऐसी ही खबरे वाइरल होने लगी लेकिन कुछी गंटों के बाद भारती वायू सेना ने ये किलरिफाई किया कि ये जान बूच कर किया गया नहीं था बलकि एक एकसिडेंट के जरीए ये हुआ और हमने इसके लिए को कि एर स्टोर आखिरकार है क्या बला तो देखिए जितने भी लडाकु विमान होते हैं न समय समय पर इनके युद्ध भ्यास करवाई जाते हैं ताकि युद्ध के लिए ये प्रिपेर रहें हर समय तयार रहें इसके लावा युद्ध की जो नई नई टेकनिक होती है दुन के बॉम होते हैं उन्हें तो आप चिला नहीं सकते क्योंकि एक तो बहुत जादा महंगे होते हैं एक मिसाइल अमूमन साथ से लेकर करीबन सो करोड रुपे तक चली जाती है लेकिन उन्हें अगर आप इस्तमाल करोगी दभ्यास में तो आपकी वायू सेना का बजट डबल तिबल हो जाएगा इसे आप नहीं कर सकते दूसरी बड़ी बात जो असली बॉम और मिसाइले होती है वो जबर्दस तबाही मचाती है और अगर आप उन्हें इस्तमाल करोगे तो जमीन पर भेंकर धमाके होंगे जिससे की आस पास के जो लोगाओं होते हैं कस्पे होते हैं वहाँ पर दहशत फैल सकती है और इतना ही नहीं अगर गलती से एक आद मिसाइल इदर उदर हो गया और किसी गाओं में जाकर लैंड हो गया तो उससे भी जबर्दस तबाही मचेगी इसलिए जो अभ्यास किये जाते हैं इसमें कभी भी असली बॉम यूज नहीं होते हैं एर स्टोर ये एक परकार की होती तो मिसाइल और बॉमी हैं लेकिन डमी इनके अंदर विसपोटक नहीं होता लेटरली हवाई होती है और इसलिए इन्हें एर स्टोर का जाता है और जमीन पर गिरने के बाद एक छोटा सा धमाका होता है वो भी जमीन से टकराने के कारण जि तो हाल ही में घटी है पोकरन रेंज की और यही वो एर पोकिट है जिसे आसपास के गाउवाले देख रहे हैं जो एक्सिडेंटली जमीन पर आकर गिरा है तो खैर ये दुर घटना कैसे घटी वो तो कोट ओफ इंक्वाईरी में पता चलेगा लेकिन एक बात ता है कि कुछ इंसिडेंट पर आपका क्या मानना है कमेंट करके जूरू बताईएगा